Acupressure उपचार ने पूरी दुनिया को प्रभावित कर रखा है। यह उपचार का ऐसा तरीका है जिसमें मात्र शरीर के कुछ बिंदुओं पर दबाव डालकर आपकी समस्याओं को ठीक किया जा सकता है। ये बात सुनने में किसी जादू से कम नहीं लगती, पर यह बिल्कुल सच है। असल में हमारे शरीर के मुख्य अंगों के दबाव केंद्र या यूं कहें कि प्रेशर पॉइंट्स पैरों के तलवों और हथेलियों में होते हैं, जिन्हें दबाने के बाद आपकी दो सौ साठ बीमारियां दूर हो जाती हैं। ये थेरेपी दुनिया भर में इस्तेमाल की जाती है। इस पारंपरिक उपचार को आयुर्वेद में भी काफी महत्वपूर्ण माना गया है। जिन लोगों को दर्द, तनाव आदि की समस्या होती है, उनके लिए एक्यूप्रेशर इलाज किसी जादुई छड़ी से कम नहीं है। एक्यूप्रेशर पहले कभी भारत का एक पारंपरिक उपचार हुआ करता था, लेकिन अब इसे लोग चीन का पारंपरिक मानते हैं।
एक्यूप्रेशर ऐसी विधा है कि इसमें कोई भी बीमारी ए टू जेड बीमारी का इलाज है और बिना दवा के इलाज है। केवल एक्यूपॉइंटों को दबाने के बाद मैग्नेट लगाने से वो ठीक हो जाता है।
अच्छा।
कैंसर का भी इसमें इलाज है, शुगर का भी इसमें इलाज है, ब्लड प्रेशर का भी इसमें इलाज है, थायराइड का भी इसमें इलाज है। कोई ऐसी किडनी फेल हो रही हो तो उसका इलाज है। कोई ऐसी बीमारी नहीं है इसका इलाज नहीं है। वेरिकोज वेन्स में इसका इलाज है, जहाँ ये हमारी एलोपैथी फेल है।
आपके पास हजारों लोग आते हैं, कि, किस तरीके की वो समस्या बताते हैं और उनकी समस्या कब तक समाधान हो जाता है उनकी समस्या?
बहुत लोग आते हैं हमारे, ये समस्या का समाधान हमारे पास लास्ट में आते हैं, सब हारने थकने के बाद आते हैं, हर जगह इलाज कराने के बाद। तो हमारे यहाँ सारी समस्याएं जितनी पुरानी होती है उसमें समय ज़्यादा लगता है, जितनी जल्दी होती है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। कभी कभी तो एक एक सीटिंग में ठीक हो जाते हैं, एक एक सीटिंग में ठीक हो जाते हैं, दोबारा आने की जरूरत नहीं पड़ती है।
अच्छा।
क्योंकि इसका जो इलाज है एक्यू पॉइंट पे प्रेशर दे के किया जाता है और एक्यू पॉइंट वहीं पेन करता है जहां उसको दिक्कत है, और ठीक होने के बाद फिर उस पे उस एक्यू पॉइंट में पेन नहीं होता।
अच्छा। अच्छा।
हर बीमारी का इसमें इलाज है।
जिस तरीके से आप एक्यूप्रेशर के जरिए जो है लोगों को ठीक कर रहे हैं, क्या आज कहीं ना कहीं ये पुराना जो एक्यूप्रेशर वाला जो इलाज था वो कहीं ना कहीं दूर हो गया है?
दूर नहीं हो गया, हमारे यहाँ से चला ही गया था, अब ये दोबारा से आया है। पहले हमारे ही देश की ये पद्धति है, हमारे देश में ही सम्राट अशोक ने इसको श्रीलंका, चाइना, जापान, कोरिया, इन सब में वहां जाके इसको इसका प्रचार प्रसार किया था। उन्होंने इसको अपना लिया। चीन इसका बहुत बड़ा वो है, इसका प्रचारक है और जो इस पे बहुत काम कर रहा है। जापान भी है और लंका में बहुत ज़्यादा इस पे काम है, जबकि हमारी देश की पद्धति है, हमने इसको भुला दिया।
जितने भी ऑर्नामेंट्स हम पहनते हैं वो एक्यूप्रेशर के ही लिए पहने जाते हैं। गले में हम हंसली पहनते हैं, या नाम धड़ में हम कौंधनी बांधते हैं, तगड़ी पहनते हैं, नीचे बढ़े परछे बाजुओं में पहनते हैं, सैंपल पहनते हैं, खड़ुए पहनते हैं, ये सब एक्यूप्रेशर ही है। जितने हम का नाम कान में बाली पहनते हैं, नाक में हम जो नथ वगैरह पहनते हैं, ये सब एक्यूपंचर से संबंधित है, जो कि हमारी ही पुरातन पद्धति है, जो किसी भी देश में नहीं है, जो हमारे ही यहाँ से गई है और हमने उसको भुला दिया। अब ये कोरिया से और चीन से, श्रीलंका से, जर्मनी से आई है, तब हम इसे दोबारा से रिकमेंड कर रहे हैं और इसमें सारी बीमारियों का इलाज कर रहे हैं। और हमारे पास में एस डी एम साहब आते हैं, श्री विवेकानंद मिश्रा जी, दादरी के एस डी एम है इस समय, उनका इलाज मैं कर रहा हूँ। उनके स्टेनो साहब हैं, तिवारी जी हैं, उनका इलाज मैं कर रहा हूँ, जिनको बहुत फ़ायदा है। और कितने आते हैं, दौरे पड़ते हैं, दौरे पड़ने सब बंद हो जाते हैं बिना किसी दवा के। कोई ऐसी बीमारी इसमें नहीं है जिसका इलाज इसमें नहीं होता।
मतलब हर बीमारी का इलाज एक्यूप्रेशर।
हर बीमारी का इलाज एक्यूप्रेशर के द्वारा है, संपूर्ण इलाज इसमें है। एलोपैथी में किसी भी चीज़ का इलाज नहीं है, केवल दबाने भर का इलाज।
यह एक तरह से शरीर की क्षमता को जगाने के लिए संकेत भेजने की तकनीक है। कुछ नलिकाओं के माध्यम से शरीर को ऊर्जा मिलती है और इस प्राकृतिक ऊर्जा में किसी तरह की रुकावट बीमारी या दर्द का कारण बनती है। इस पारंपरिक उपचार के जरिए एक्यूप्रेशर से स्वास्थ्य में सुधार लाया जा सकता है, जिससे शरीर स्वस्थ हो जाता है। लोकल अठारह के लिए बुलंदशहर से प्रशांत कुमार की रिपोर्ट।